नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में आप सभी का स्वागत है। डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडेन अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति बनेंगे। 77 साल के बाइडेन अमेरिका के राष्ट्रपति बनने वाले सबसे बुजुर्ग व्यक्ति होंगे। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पेंसिल्वेनिया में जीत के साथ ही उन्होंने बहुमत के लिए जरूरी इलेक्टोरल वोट जुटा लिए। इसी के साथ ही अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव में बाइडेन ने बाजी मार ली और डोनाल्ड ट्रंप को हरा दिया। बाइडेन को 273 वोट मिले हैं, वहीं डोनाल्ड ट्रंप के पक्ष में 214 इलेक्ट्रोल वोट पड़े हैं। डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जो बाइडेन का व्हाइट हाउस तक का सफर अब मुकाम पर पहुंच चुका है। साथ ही भारतीय मूल की कमला हैरिस दुनिया की सबसे शक्तिशाली लोकतंत्र में उपराष्ट्रपति बनने जा रही हैं। इसे लेकर भारत में भी उत्साह है। कमला हैरिस की मां श्यामला गोपालन तमिलनाडु की रहने वाली है। बता दें, डोनाल्ड ट्रंप ने चुनाव में धांधली का आरोप लगाते हुए कहा कि चुनाव की रात को एरिजोना, जॉर्जिया, नेवाडा और पेंसिल्वेनिया में बड़ी लीड थी, लेकिन जैसे दिन गुजरता गया लीड रहस्यमयी तरीके से गायब होती गई। डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बाइडेन 77 साल की उम्र में अमेरिका के राष्ट्रपति बनने वाले सबसे बुजुर्ग व्यक्ति हैं। एरिजोना और नेवाडा में बाइडेन के पास बीस हजार से ज्यादा वोट की बढ़त थी। जॉर्जिया में वो सात हजार से ज्यादा वोटों से आगे थे। वहीं नॉर्थ कैरोलिना और अलास्का में ट्रंप आगे चल रहे थे। बाइडेन के पास 273 इलेक्ट्रोल वोट हो चुके थे। राष्ट्रपति बनने के लिए 270 का आंकड़ा चाहिए होता है। आपको बता दें, इस दौरान बाइडेन ने ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा, अमेरिका, मैं सम्मानित महसूस कर रहा हूं कि आपने मुझे हमारे महान देश का नेतृत्व करने के लिए चुना। हमारे आगे का काम मुश्किल होगा, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं कि मैं सभी अमेरिकियों का राष्ट्रपति बनूंगा, चाहे आपने मुझे वोट दिया हो या ना दिया हो। आपको बता दें, इससे पहले शनिवार को बाइडेन लोगों के सामने आए थे। उन्होंने सियासी पारा ठंडा करने की कोशिश की थी। ट्रंप का नाम लिए बिना उनसे अपील की थी कि गुस्सा थूकिए, हम विरोधी हो सकते हैं लेकिन दुश्मन नहीं, हम सब अमेरिकी हैं। समर्थकों से कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि डेमोक्रेट्स चुनाव जीतने जा रहे हैं। अमेरिकी जनता ने हमें सरकार चलाने का जनादेश दिया है। बाइडेन बोले कि देश चाहता है कि वो एक बार फिर एकजुट होकर आगे बढ़ें। आप धैर्य रखें, आज हम वही साबित कर रहे हैं जो 244 साल पहले किया था, और वो ये कि लोकतंत्र कामयाब और कारगर है। आपका हर वोट गिना जाएगा। बाइडेन ने समर्थकों से शांति बरतने की अपील की थी। आपको बता दें, 3 नवंबर को वोटिंग के बाद नतीजे साफ नहीं हो रहे थे। 4 दिन चली काउंटिंग के बाद बाइडेन के नाम की मुहर लगी। तस्वीर साफ होने से कुछ देर पहले तक रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप चुनाव में धोखाधड़ी का आरोप दोहराते रहे। उन्होंने कहा कि काउंटिंग रूम्स के अंदर बुरी बातें हुई हैं। कड़ी टक्कर वाले पेंसिल्वेनिया राज्य में गलत तरीके से हजारों वोट शामिल किए गए। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम खबरों के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।